व्यक्तिगत चोट दिशा निर्देशों पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर नवीनतम विकास में आयरलेंट के सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया है कि व्यक्तिगत चोट पुरसकारों में कटोती करने वाले दिशानिर देशों का प्रणाली गत महत्व का कानूनी प्रभःव है अदालत ने ब्रिजट देलाने के मामले में ये निरनय लिया, जिन्होंने असफल रूप से तर्क दिया था कि उन्हें पहले के दिशाने देशों के तहट अपनी चोट का मुल्याकन कराने का हकदार होना चाहिए अदालत के फैसले का मतलब है कि वर्तमान में न्यायक विशलेशन का इंतजार कर रहे हजारों व्यक्तिगत चोट के मामले प्रभावित होंगे अदालत ने ये भी संकेत दिया कि वह ब्रिजट डिलाने को उच्च न्यायाले और सर्वोच न्यायाले में उनकी पूरी कानूनी लागत देने के लिए तैयार है सुप्रीम कोर्ट का फैसला व्यक्तिगत चोट के मामलों में बीमा कमपनियों और अन्य प्रतिवादियों के लिए एक महत्वपूर्ण जीत है इससे आयरलेंड में व्यक्तिगत चोट पुरसकारों के आकार में कमी आने की संभावना है